आज मैं आप सभी लोगों के लिए गेहूं के आटे से मोमोज बनाने जा रही हूं। ये मोमोज भी खाने में टेस्टी और सेहत के लिए हेल्दी होते हैं। मोमोज बनाने के लिए मैंने लिया है गेहूं का आटा, एक चम्मच रिफाइंड ऑयल और आटे के टेस्ट के हिसाब से सादा नमक। और अब मैं इसका एक डो बनाऊंगी। अब मैंने ली है कद्दूकस की हुई गाजर और पत्ता गोभी, साथ में लिया है लहसुन और मिर्च, इसको मैंने मिक्सी में दरदरा कर लिया है। और अब मैं इसमें डालूंगी हींग, डालूंगी टेस्ट के हिसाब से सादा नमक। और अब मैंने इसमें डाला है एक से डेढ़ चम्मच रिफाइंड ऑयल। और इधर एक भगोने में मैंने पानी को रख दिया है गर्म होने के लिए। अब इसकी चटनी बनाने के लिए मैंने लिए हैं कटे हुए टमाटर, लहसुन, खड़ी लाल मिर्च, पिसी लाल मिर्च और कली वाली खटाई, टेस्ट के हिसाब से सादा नमक। डाली है कद्दूकस की हुई अदरक और थोड़ा सा पानी। और अब मैं इसे पीस लूँगी। और अब मैंने ली है शिमला मिर्च बारीक कटी हुई। शिमला मिर्च को कट करने के बाद मैंने इसके पानी को निचोड़ दिया है और इसे मैं इसी के साथ में मिक्स करूंगी। तो स्टफिंग तैयार है। अब मैंने गेहूं के आटे से बनाई है मोमोज के लिए छोटी-छोटी पूड़ी। इसके आटे को हमें बहुत ज़्यादा ना तो सख्त रखना है और ना ही ज़्यादा मुलायम रखना है। और अब मैं इसके मोमोज बनाऊंगी इस तरह से। और अब मैंने ली है एक जालीदार थाली, इसमें मैंने चारों तरफ से रिफाइंड ऑयल लगा दिया है ताकि मोमोज इसमें चिपके नहीं। और अब मैंने सभी मोमोज को इस थाली में रख दिया है। और अब पानी अच्छी तरह से गर्म होने के बाद मैं इस थाली को रखूंगी इस भगोने के ऊपर और मीडियम फ्लेम पर लगभग 10 मिनट के लिए मैं इसे ढककर रख दूंगी ताकि मोमोज अच्छी तरह से पक जाएं।
अब 10 मिनट के बाद थाली को हटाने के बाद मैं इस मोमोज की जाली को उतारूँगी और अब उसी थाली को इस जाली के ऊपर रखकर दूसरी तरफ़ इसे पलट दूँगी। और अब आप देख सकते हैं कि मोमोज अच्छी तरह से पक गए हैं। अब उसी तरह से मैं और भी मोमोज बनाऊँगी और मोमोज के ऊपर मैंने लगाया है रिफाइंड ऑयल और इसी के ऊपर मैं और मोमोज रखूँगी। रिफाइंड ऑयल लगाने से दूसरे मोमोज रखने पर मोमोज एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं और इसे ढक दूँगी। उसी तरह से मैंने इन मोमोज को भी मीडियम फ्लेम पर लगभग 10 मिनट के लिए पकाया है और अब मैंने इन्हें नीचे उतार लिया है और अब आप देख सकते हैं ये मोमोज भी बनकर तैयार हैं। और अब मैं निकालूँगी इन्हें सर्व करने के लिए और साथ में ली है चटनी जिसे मैंने अभी बनाकर रखी है। और अब आप देख सकते हैं कि ये मोमोज बनने के बाद दिखने में कुछ इस तरह के लगते हैं। आप देख सकते हैं। ये मोमोज खाने में तो टेस्टी होते ही हैं और सेहत के लिए हेल्दी भी होते हैं। मोमोज की स्टफिंग में आप नमक पहले से डालकर ना रखें, नहीं तो इसमें पानी छूटने लगता है। अगर आप सभी लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।